गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhegaindia में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Railway Model test paper 4, जिसमें हम रेलवे से संबंधित सारे gk gs के क्वेश्चंस को करेंगे। ठीक है, तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत में तंबाकू की खेती किसके शासनकाल में आरंभ की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, जहांगीर। जहांगीर के शासनकाल में ही तंबाकू की खेती सबसे पहले आरंभ की गई थी। एक चीज और याद रखिएगा, जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए भी याद किया जाता है। किस लिए? न्याय की जंजीर के लिए। और जहांगीर के समय को चित्रकला का, चित्रकला का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। चित्रकला का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य के प्रसिद्ध लोक नाटक यक्षगान की 900 से अधिक लिपियों को डिजिटलीकरण, डिजिटलीकरण करके सार्वजनिक कर दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, sorry option number C, Karnataka. ठीक है, इसके कर्नाटक की अगर बात करते हैं तो यहाँ के सीएम कौन है? चीफ मिनिस्टर है यहाँ के बी एस येदियुरप्पा। ठीक है, और अगर गवर्नर राज्यपाल की बात करते हैं तो यहाँ के गवर्नर हैं बजूभाई वाला, बजूभाई वाला। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मेरा अगला क्वेश्चन कह रहा है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 21 फरवरी। और इस बार यानी 2020 का जो थीम था वो था celebrating, celebrating our multilingual heritage, multilingual heritage, ये इसका इस वर्ष का थीम था। अगर हिंदी में इसकी बात करते हैं तो थीम था हमारी बहुभाषी विरासत का उत्सव मनाना। क्या था? हमारी बहुभाषी विरासत का उत्सव मनाना। अगर हम बात यहाँ 15 फरवरी की करते हैं तो 15 फरवरी को एक डे मनाया जाता है, सिंगल अवेयरनेस डे। क्या मनाया जाता है? सिंगल्स अवेयरनेस डे। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट और अगर फरवरी की बात करते हैं तो एक 28 फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस और एक 4 फरवरी को मनाया जाता है विश्व कैंसर दिवस। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस और 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यास सम्मान किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, साहित्य। साहित्य के क्षेत्र में व्यास सम्मान दिया जाता है। अगर हम 2019 की बात करते हैं तो 2019 में जो उनतीसवां व्यास सम्मान मिला है, जो उनतीसवां व्यास सम्मान मिला है वो मिला है नासिरा शर्मा को। नाम याद रखिएगा, नासिरा शर्मा को। और इनके एक उपन्यास है कागज के नाव, कागज के नाव, इस उपन्यास के लिए इनको क्या मिला है? व्यास सम्मान मिला है। ठीक है, साथ ही साथ एक चीज और याद रखिएगा कि साहित्य के क्षेत्र में और भी व्यास सम्मान के साथ साथ जैसे कि सम्मान दिया जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार, ये भी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। सरस्वती सम्मान भी दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में। मूर्ति देवी मूर्ति देवी भी दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में, और एक है बिहारी, ये चारों भी दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में ही ये सम्मान दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सीएसओ। ठीक है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। अगर सीएसओ की बात करते हैं तो सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है, और इसकी जो एस्टैब्लिश्ड हुई थी, इसका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो हुआ था 1951 में, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन में, और इसका जो मुख्यालय है वो है नई दिल्ली में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का क्या केंद्र कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सेरिब्रम। ठीक है, देखिए ये जो सेरिब्रम होता है वो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग होता है। ठीक है, क्या होता है? सबसे विकसित भाग होता है, ये सबसे विकसित भाग होता है। अगर सेरिबेलम की बात करते हैं तो ये शरीर की संतुलन बनाए रखने में कार्य करता है, शरीर का संतुलन बनाए रखने के कार्य करता है। ठीक है, अगर हाइपोथैलेमस की बात करते हैं तो जितना भी जैसे कि भूख, प्यास, प्यार, घृणा, सब की जो फीलिंग्स होती है वो किससे होता है? हाइपोथैलेमस उसका केंद्र होता है। ठीक है, अगर स्पाइनल कॉर्ड का बात करते हैं तो आपने एक नाम सुना होगा मेड्यूला ऑब्लोंगाटा। क्या? मेड्यूला ऑब्लोंगाटा, और इसी का जो पिछला भाग होता है उसी को स्पाइनल कॉर्ड कहा जाता है। ठीक है, और यह स्पाइनल कॉर्ड करता क्या है? स्पाइनल कॉर्ड जो भी परिवर्ती क्रियाएं होती हैं, परिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण करता है। क्या करता है? परिवर्तीय क्रियाओं का नियंत्रण करता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर डी, कृष्णा नदी। ठीक है, और इससे जो ये नागार्जुन सागर परियोजना है इससे जो लाभान्वित राज्य हैं वो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। इससे लाभान्वित राज्य कौन कौन है? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। ठीक है, चलिए अगर बात हम करते हैं भद्रा नदी की, तो भद्रा नदी पर भी एक भद्रा परियोजना है। ठीक है, भद्रा परियोजना है। भीमा नदी की बात करते हैं तो भीमा पे परियोजना कौन कौन? भीमा पे परियोजना नहीं है, भीमा पर एक नगर याद रखिएगा, पंढरपुर। ठीक है, ये नगर बसा हुआ है। अगर गोदावरी की बात करते हैं तो गोदावरी पर याद रखिएगा जायकवाड़ी परियोजना, जायकवाड़ी परियोजना इसी पे स्थित है। और एक और परियोजना याद रखिएगा पोचमपाद परियोजना। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये दोनों गोदावरी नदी पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे में वर्तमान में कितने जोन हैं? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 18। पहले देखिए 17 थे, लेकिन अभी रिसेंटली 27 फरवरी 2019 को 27 फरवरी 2019 को 18वां जोन बनाया गया था, और वो जोन का नाम है दक्षिण तट रेलवे, दक्षिण तट रेलवे। और इसका जो मुख्यालय है वो मुख्यालय है इसका विशाखापट्टनम में, विशाखापट्टनम में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राजपूत राजा मस्जिद के पुनर्निर्माण के लिए जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जयसिंह सिद्धराज। ठीक है, ये जो जयसिंह सिद्धराज था वो कौन था? चालुक्य वंश का राजा था, चालुक्य वंश का राजा था। और इसने क्या किया था कि मस्जिद के निर्माण के लिए एक लाख मुद्राएं दी थी, एक लाख मुद्राएं दी थी और इसीलिए इसको धर्मनिरपेक्ष भी बोला जाता था। राजपूत राजा होने के बावजूद भी मस्जिद के निर्माण के लिए एक लाख मुद्राएं दी थी, इसीलिए इसको धर्मनिरपेक्ष राजा भी बोला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत में वस्तु कमोडिटी बाजार का नियामक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, SEBI. SEBI की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुआ था उन्नीस सौ अट्ठासी में। ठीक है, लेकिन इसको जो वैधानिक मान्यता प्राप्त हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ बाईस में। वैधानिक मान्यता इसको उन्नीस सौ बाईस में मिला था। इसकी अगर हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और इसके अगर अभी अध्यक्ष की बात करते हैं तो अभी प्रेजेंट में इसके अध्यक्ष हैं अजय त्यागी, अजय त्यागी। ठीक है, इसी तरह अगर आरबीआई की बात करते हैं तो इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ था। इसका जो नेशनलाइजेशन हुआ था वो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। और अभी इसके जो पच्चीसवें गवर्नर हैं, याद रखिएगा नंबर भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो अभी जो इसके पच्चीसवें गवर्नर हैं वो हैं शक्तिकांत दास। कौन है? शक्तिकांत दास। ठीक है, चलिए अगर बात कर लेते हैं हम एफएमसी की, तो इसकी जो गठन हुई थी इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। ठीक है, चलिए अगर बात करते हैं हम लोग नाबार्ड की, तो नाबार्ड का गठन हुआ था उन्नीस सौ बेरासी में, इसका हेडक्वार्टर भी है मुंबई में और अभी इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं हर्ष कुमार भानवाला, हर्ष कुमार भानवाला। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमारा है, हिमालय की श्रेणी में कौन से प्राचीनतम है? तो इसकी जो सही आंसर है वो, इसका जो सही आंसर है वो है बृहद हिमालय श्रेणी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इसी बृहद हिमालय श्रेणी को हिमाद्री हिमालय भी बोला जाता है, हिमाद्री हिमालय भी बोला जाता है इसको। ठीक है, और विश्व की जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। ठीक है, विश्व की जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट वो इसी श्रेणी में स्थित है, मतलब बृहद हिमालय की श्रेणी में भी स्थित है। और इस बृहद हिमालय श्रेणी की अगर बात करें तो इसको नेपाल में, माउंट एवरेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो माउंट एवरेस्ट को क्या बोला जाता है? नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है, सागर माथा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है हमारा, गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मंगोलिया। ठीक है, गोबी जनरली मंगोलिया और चीन में स्थित है, मंगोलिया और चीन में ये गोबी मरुस्थल है, तो मंगोलिया इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर बात करते हैं सोमालिया की, तो ये कहाँ है? सोमाली में है।
ठीक है, अगर मिस्र के में बात करते हैं तो मिस्र में सहारा का ही कुछ पार्ट है, सहारा मरुस्थल का कुछ पार्ट कहाँ है, मिस्र में भी है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, भाग तीन को। ठीक है, भाग तीन को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। मैग्ना कार्टा का मतलब होता है अधिकार पत्र। तो कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन आ जाएगा किस भाग को अधिकार पत्र कहा जाता है, तो वो हो जाएगा भाग तीन। ठीक है, अगर हम यहाँ पे देख लेते हैं, चारों भाग की बात करते हैं तो भाग ए में देखिए अनुच्छेद एक से चार है। ठीक है, और इसमें किसका जिक्र है, संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र का, संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र। ठीक है, अगर भाग दो की बात करते हैं तो भाग दो में पाँच से ग्यारह अनुच्छेद है और इसमें किसका वर्णन है, भारतीय नागरिकता का वर्णन है, भारतीय नागरिकता का वर्णन है इसमें। ठीक है, अगर भाग तीन की बात करते हैं तो भाग तीन में क्या है, बारह से पैंतीस अनुच्छेद है और इसमें मौलिक अधिकार का वर्णन है, मौलिक अधिकार का वर्णन है। और अगर भाग चार की बात करते हैं तो भाग चार छत्तीस से इक्यावन है और इसमें राज्य के नीति निदेशक तत्व का वर्णन है, नीति निदेशक तत्व का वर्णन है। और अगर एक चीज और याद रखिएगा कि जो चार का क है, इस चार के क में मूल कर्तव्य का वर्णन है, मूल कर्तव्य का वर्णन है, अनुच्छेद इक्यावन क में उसे रखा गया है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मपिला या मोपला विद्रोह किस राज्य से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केरल। ठीक है, ये जनरली मोपला विद्रोह जो हुआ था वो मालाबार तट पे हुआ था, मालाबार तट पे, और मालाबार तट है केरल में, और ये हुआ था उन्नीस सौ बीस इक्कीस के आसपास। ठीक है, और इसमें हुआ क्या था कि जो खिलाफत आंदोलन हुआ था उसको कुचलने के लिए अंग्रेजों ने प्रयास किए थे, खिलाफत आंदोलन को कुचलने के लिए अंग्रेजों ने कुछ प्रयास किए थे और अंग्रेजों के उसी प्रयास के खिलाफ मोपला विद्रोह चलाया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है को हमारा स्वदेशी का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह। देखिए कलकत्ता अधिवेशन अगर उन्नीस सौ छह की बात करते हैं तो इसकी अध्यक्षता किए थे दादा भाई नौरोजी ने। किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने। और इसी कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ छह में स्वराज शब्द का प्रयोग हुआ था, स्वराज शब्द का प्रयोग हुआ था। ठीक है, साथ ही साथ अगर इस हम बनारस अधिवेशन उन्नीस सौ पाँच की बात करते हैं तो बनारस अधिवेशन उन्नीस सौ पाँच की अध्यक्षता किसने किया था? इसने किए थे गांधी जी के जो राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले। और इसी उन्नीस सौ पाँच के बनारस अधिवेशन में क्या हुआ था? स्वदेशी आंदोलन का समर्थन हुआ था, स्वदेशी आंदोलन का समर्थन हुआ था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ग्लूकोज। ठीक है, ग्लूकोज को बोला जाता है C six H twelve O six.
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के ब्राह्मी शिलालेख का, ब्राह्मी शिलालेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा option number A, James Prinsep ने। जेम्स प्रिंसेप ने देखिए इसको पढ़ा कब था? 1837 में। ठीक है, लेकिन शिलालेखों का जो खोज हुआ था वो हो गया था 1750 में। 1750 में ही शिलालेखों का खोज हो गया था। ठीक है, लेकिन उसको पहले पढ़ा नहीं जा सका था और जेम्स प्रिंसेप के द्वारा 1837 में उसे पहली बार पढ़ा ले गया था। अगर हम बात करते हैं ब्राह्मी लिपि की, तो ब्राह्मी लिपि जो थी वो लेफ्ट से राइट लिखा जाता था, लेफ्ट टू राइट लिखा जाता था। और एक और लिपि आपने नाम सुना होगा, खरोष्टी लिपि। तो खरोष्टी लिपि जो होता था वो राइट टू लेफ्ट लिखा जाता था। ठीक है, तो ये दोनों में उल्टा था, ब्राह्मी लिपि जो लेफ्ट से राइट लिखा जाता था और खरोष्टी लिपि राइट टू लेफ्ट लिखा जाता था। ठीक है, अगर हम बात करते हैं शिलालेखों की, तो अशोक के पास क्या थे? 14 शिलालेख थे। 14 शिलालेख अशोक के रिलेटेड हैं, जिसमें से अगर 14 शिलालेख और क्या थे? 7 स्तंभ थे। ये दोनों याद रखिएगा, 14 शिलालेख था और 7 स्तंभ था। अगर हम बात करते हैं 14 शिलालेखों में से, तो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शिलालेख को आपको याद रखना होगा। जैसे पहले शिलालेख की अगर हम बात करते हैं तो इसमें पशु बलि की निंदा की गई थी, पशु बलि की निंदा की गई थी। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि पहले शिलालेख से क्या जानकारी मिलती है। पांचवें अगर शिलालेख की बात करते हैं तो पांचवें शिलालेख में धर्म महामात्रों की नियुक्ति थी, धर्म महामात्रों की नियुक्ति थी। ठीक है, अगर हम बात करते हैं सातवें और आठवें अभिलेख के, तो इसमें तीर्थ यात्रा का उल्लेख था, तीर्थ यात्रा का उल्लेख था। और सबसे जो इंपॉर्टेंट है, जो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, वो है तेरहवां शिलालेख। और इसी तेरहवें शिलालेख से अशोक के कलिंग युद्ध के बारे में पता चलता है। और इसी कलिंग युद्ध के बाद ऐसा बोला जाता है कि उसमें इतना लोग मरे थे कि अशोक का जो हृदय था वो पिघल गया था और अशोक ये सब चीज़ छोड़ दिया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फ्रंटियर गांधी किसका उपनाम था? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Khan Abdul Ghaffar Khan. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा सीसा लीड का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, galena. Galena यानी पीबीएस। ठीक है, अगर हम बात करते हैं परलियोसाइट की, तो ये किसका अयस्क है? ये मैग्नीज का अयस्क है, मैग्नीज का अयस्क है। इसको बोला क्या जाता है? इसके अगर फॉर्मूला की बात करते हैं तो एम एन ओ टू बोला जाएगा इसको। ठीक है, अगर मैग्नेटाइट का बात करते हैं तो ये किसका अयस्क है? ये लौह अयस्क है। और ये सीडेराइट भी क्या है? लौह अयस्क है। सीडेराइट हो जाएगा F E C O three और मैग्नेटाइट हो जाएगा F E three O four, F E three O four. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Lord Clement Attlee. और कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि ये किस पार्टी से संबंधित है, तो याद रखिएगा कि ये लेबर पार्टी से संबंधित है। किसके थे? लेबर पार्टी से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा प्रसिद्ध खजुराहो का मंदिर का निर्माण निम्न में से किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चंदेल राजाओं ने। ठीक है, अगर हम चंदेल राजाओं की बात करते हैं तो चंदेल वंश का जो संस्थापक था वो था कौन? नन्नुक।
नन्नुक था जो चंदेल वंश का संस्थापक था, और इसकी जो चंदेल वंश की जो राजधानी थी वो राजधानी भी कहाँ थी? खजुराहो में ही थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो कि हमारा आर्क लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है हम्फ्री डेवी। हम्फ्री डेवी इसका सही आंसर है। अगर हम बात करते हैं जेसी बोस की, तो जेसी बोस ने क्या बनाया था, इसका किया था क्रिस्कोग्राफ। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि क्रिस्कोग्राफ का आविष्कार किसने किया था, तो वो जेसी बोस किए थे। ठीक है, जगदीश चंद्र बोस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो संकल्प 1942 में कांग्रेस द्वारा कौन से अधिवेशन में पारित हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, मुंबई अधिवेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम कि भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा के लेखक कौन है? ठीक है, भारत दुर्दशा के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा option number C, Bharatendu Harishchandra. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? तो वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है? बार है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात कर लेते हैं डाइन की, तो डाइन किसका है? फोर्स का, यानी बल की इकाई है, और डाइन बराबर एक डाइन बराबर होता है ten to the power five newton. ठीक है, अगर हम बात करते हैं फैदम की, तो फैदम क्या है? फैदम कोई भी जलाशय की गहराई मापने के लिए यूज किया जाता है, जलाशयों की गहराई मापने की एक यूनिट है। और अगर इसकी हम बात करते हैं तो एक फैदम बराबर कितना होता है? One point eight two nine metre होता है, वो जो कि छः फीट के बराबर होता है। मतलब एक फैदम बराबर कितना होगा? छः फीट होगा। ठीक है, चलिए अगर हम बात कर लेते हैं अर्घ की, तो अगर अर्घ की बात करते हैं तो ये किस क्या है? ऊर्जा का, ऊर्जा का सीजीआई मात्रक है, ऊर्जा का सीजीएस मात्रक है। ऊर्जा का आपको पता ही होगा कि एसआई मात्रक जूल है, एसआई में इसका जूल है और सीजीएस में क्या है? अर्घ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 16 अगस्त 1946। ठीक है, 16 अगस्त 1946 को उसने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था, जिसको हम लोग बोलते हैं डायरेक्ट एक्शन डे। ठीक है, डायरेक्ट एक्शन डे। और ये सर्वप्रथम मनाया कहाँ गया था? सर्वप्रथम ये कलकत्ता में मनाया गया था। ठीक है, ये भी याद रखिएगा कि सर्वप्रथम कहाँ मनाया गया था, तो कलकत्ता में मनाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुगल शासक बनने के बाद जहांगीर ने लोक कल्याण के उद्देश्य से संबंधित कितने आदेशों की घोषणा की थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर ए ट्वेल्व, बारह उद्देश्य का उसने घोषणा की थी, आदेश की घोषणा की थी। अगर हम जहांगीर की बात करते हैं तो जहांगीर क्या था? ठीक है, जहांगीर निसार नाम का एक सिक्का चलाया था, निसार नामक एक सिक्का भी चलाया था, याद रखिएगा। कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि निसार नामक सिक्के का प्रचलन किसने किया था, तो निसार नामक सिक्के का प्रचलन जहांगीर किया था। एक चीज और जहांगीर से इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा कि 1612 ईस्वी में, सोलह सौ बारह ईस्वी में जब उसके राजाभिषेक के सातवां वर्ष हो चुका था, तब वो रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया था और अपनी कलाई पे राखी बंधवाई थी जहांगीर ने। और उसको उसने क्या बोला था, उस रक्षाबंधन को इसने ये बोला था, निगाह ए दसत, निगाह ए दस्त बोला था, ठीक है, निगाह ए दस्त बोला था जहांगीर ने। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड के राज्य सहकारी बैंकों के माध्यम से किस राज्य के लिए 1500 करोड़ रुपए के लिए ऋण की मंजूरी दी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, पंजाब। ठीक है, पंजाब के लिए दिया है। अगर हम बात करते हैं पंजाब की, तो पंजाब के जो सीएम हैं, मुख्यमंत्री हैं, वो हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, कैप्टन अमरिंदर सिंह। और अगर गवर्नर राज्यपाल की बात करते हैं तो वो है वीपी सिंह। कौन है? वीपी सिंह। अगर हम बात यहाँ पे नाबार्ड की करते हैं तो नाबार्ड जो है इसका स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। और इसके अध्यक्ष कौन है? हर्ष कुमार भानवाला, हर्ष कुमार भानवाला इसके अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा लागू किए जाने वाले टूर ऑफ ड्यूटी में कितने वर्ष की इंटर्नशिप की योजना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी तीन वर्ष। ठीक है, ये अभी करंट का क्वेश्चन है, इसमें गवर्नमेंट ने टूर ऑफ ड्यूटी डिसाइड किया है कि कोई भी आदमी सेना में अपना तीन साल दे सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कहाँ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मुगलसराय। ठीक है, मुगलसराय रेलवे स्टेशन पे ही क्या है, भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड है। याद रखिएगा मुगलसराय रेलवे स्टेशन का अब नाम बदल दिया गया है और इसका जो नया नाम है वो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन, दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन। कभी-कभी जोन भी पूछ लिया जाता है कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड किस जोन में स्थित है, तो वो है पूर्व मध्य रेलवे। ठीक है, किसमें स्थित है? पूर्व मध्य रेलवे में। और इस पूर्व मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ है? इस पूर्व मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर है, मतलब मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है हाजीपुर में। ठीक है, चलिए अब आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो कैसा है अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो। Thanks for watching.